नमस्काल दोस्तों केस्तों आप तो यहाँ पर आज की इस वड़े में हम बात करने वाले MI NEC BAND Bluetooth Earphone का ज्यार दोस्तों आज की इस वड़े में हम जोई वह इसको अन्बोक्स करेंगे साथ ही साथ इस बैंड का जोई वह फुल ऑन रिव्यू करने वाले दोस्तों इस बैंड की प्राइज है सिर्फ पंधरा सुर रुपए बट यह बैंड की लोगों ने खरीदना चाहिए मतलब अगर आप डेली ट्राइवलिंग करते हो तो डेली व्यूज के लिए इस बैंड को खरीदना चाहिए आप बहुत ही ज़्यादा पब्जी खेलते हो तो पब्जी लवर्ण ने इस बैंड को खरीदना चाहिए या फिर नहीं मतलब की आप में कितने कमाल तरीके से सुन पाऊगे इसके लिए इस बैंट को खरीदना चाहिए या फिर ने बेसिकली ये बैंट किन लोगों ने खरीदना चाहिए आज की सुर्ण में बताने वाला हो एक साथ इस बैंड में आपको कौन कौन से कमाल के स्पेक्स देखने को मिलते हैं उसके बारे में भी आज की इस वीडिवें बनावाला हूँ एंद दोस्तों इस वीडियो में हम जो है इस बैन का अंबॉकसिंग घिव उवे करेंगे इसके साथ साथ इस भी हम giveaway करने वाले हैं जिया दोस्तों आप में से किसी एक लगी विनर को ये बैंड मिलने वाला है बिल्कुल फ्री इसके साथ साथ दोस्तों हमारे जो पिछले giveaway उसके रिजर्ट बहुत ही जल्दी आने वाले है तो दोस्तों वीडियो को जए वहां तक जरूर देखें नमस्क है बाजू की तरब देखें तो यहां पर मैं निक बैंड ब्लूटूथ यहर फोन देखने मिलता है बैक साइड के तरब से कब बैंड मना है किदर बैंड मना है इसी थोड़ी बहुत इंफरमेशन हमें देखने मिलते है तो चले करते हैं इसको जल्दी से एंबॉक्स लुक्ति ने मिलते हैं जिसमें कह देऍ है हमारी चारजिंग काड यूसб तायप टूक्र थीं फ्रुटी है थोड़ी सी चोटी है तकेका पे ह मिलने के तर्फ गडिन चे यूजर्ञ के सके मिलता कुस तरह से यूस कतले हैं और इससी के साथ हमें दोस्तों दोस्तों ड़ता ह इनसान के कान में यह अच्छे से fit हो सके अब जाते हैं हमारे band की तरफ तो दोस्तों मैं पहले आपको बता दू मुझे इसकी packaging सच में काफी कमालगी लगे एक को premium feel देता है और इसके साथ-साथ Bluetooth headphone की बात करें तो यहाँ पे भी आपको काफी premium quality की जो है वो build quality देखने मिलते है metal plus rubber का use किया गया है और इसके साथ आपको magnetic touch भी जो है वो देखने मिलता है बटन के बात करें तो यहाँ पे आपको तीन बटन है power on off and volume locker up and down इसके साथ आपको LED support भी जो देखने मिलता है और राइट साइड के तरह आपको इस headphone की जो है वो battery देखने को मिलती है तो इसके आप magnetic का इसके साथ charging की बात करें तो यहाँ पे आपको left में जो है वो charging का connection देखने को मिलता है इसके साथ आपको charger dock नहीं देखने मिलता है आपको अलग से जो हो खरीदना पड़ता है अब बात करें connectivity की तो काफी faster के से यह अपने device को जो हो connect होता है यहाँ पे आपको LED notification भी जो है वो देखने मिलता है इस phone में आपको Bluetooth 5 का support देखने मिलता है मतलब यह device at a time दो device को connect होना चाहिए बड़ दोस्तों कहने में शर्मा दिये कि यह device दो device के साथ नहीं connect होता है जिया दोस्तों आपको एक disconnect करना पड़ता है उसके साथ दूसरा connect होता है मतलब at a time दो device को यह band connect नहीं होता है तो मुझे यहाँ पर लगता है कि यह advantage देना चाहिए था बड़ छोड़िए इस बात को बात करते हैं अब इसकी look and quality की है आपके कान में किस तरीके से fit होता है तो दोस्तों यह आपके कान में काफे अच्छी से fit होता है जिया दोस्तों गिरने का कोई भी chance न बात आती है review कि क्या इस band को खरीदना चाहिए या फिर नहीं साथ ही साथ किन लोगों ने इस band को खरीदना चाहिए तो दोस्तों अगर आप daily use के लिए एक Bluetooth headset खरीदना चाहते है तो इस band को मैं आपको सच मैं recommend करूगा क्योंकि इसकी जो है वो quality काफी कमाल की है अपने price को य audio quality है वो काफी बैदरीन है इसकी जो mic की position है वो सही जगा पर है तो यहाँ पर calling के मामने में यह band काफी कमाल का है इसका मतलब अगर आप driving करते वक्त भी इस band से बात करूगे तो सामने वाले को audio quality भी काफी कमाल की आगे आपको बे आगे बट मैं आपको driving करते वक्त रेक्मे जलते हो तो sound जो है वो लेट सुनाई नहीं देगा exactly उसी time पर आपको जो सुनाई देगा तो किसी भी तरीक का delay आपको इस band में देखने को नहीं मिलेगा तो यह band gamers के लिए भी काफी कमाल का है अच्छे से आपके कानों में fit भी हो जाता है और साथ इसका backup जो है वो 8 गंटे है तो आपको में यह band recommend नहीं करूगा क्योंकि इसकी bass quality थोड़ी सी कम है यहाप बात आती है आप silent गाने सुनते हो या फिर अगर आप traveling करते हो किसी भी silent गाने को सुनना पसंद करते हो तो मैं आपको यह band सच में recommend करूगा क्योंकि इसकी जो silent गाने की audio quality वो काफी बहुत कमी मिली जैसे कि इस band में आपको किसी भी तरीके का vibration देखने को नहीं मिलता मतलब कि अगर आपको कोई भी call आता है तो यहाँ पर यह band vibrate नहीं होता है तो मुझे यहाँ पर लगता है कि यहाँ पर M.I. ने उसके उपर काम करना चाहिए साथी साथ यह band जोई वो Bluetooth 5. 5.0 को support करता है तो यह band at a time two device को connect होना चाहिए था बट यहाँ पर यह band जोई वो दो device को at a time connect नहीं होता है तो यह भी यहाँ पर इस band का disadvantage है बट बैटरी बैकप की बात करें तो जो काफी ला जोब है साथ से 8 गंटे का आपको बैटरी बैकप भी जोई वो देखने मिलता है उसको charge करने के लिए सिर्फ दो गंटे लगते तो काफी बैटरी नहीं है डेली यूज के लिए यह band काफी कमाल का है तो दोस्तों यह थे कुछ advantage and disadvantage इस band के बारे में इसके साथ साथ दोस्तों इस band का भी हम giveaway करने वाले है गिवाव में पाइट से बट करने के लिए आपको ज लगी विनर को यह band मिलेगा बिल्कुल फ्री तो दोस्तों भी लाइक लिए इस वीडियो में इतना है वीडियो पर संदाई तो लाइक जरूर कीजिए शेर जरूर कीजिए और हमारे अपने वेक्टाटिक चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले